Hello students, IB technical classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक क्या है, frequency meter. तो कुछ बेसिक चीज़ है, इसके बारे में जान लीजिए, समझ लीजिए। अगर आपको ये बात समझ में आ जाएगी तो इससे बनने वाला ऑब्जेक्टिव भी आपसे बनेगा और इसका आपको कंप्लीट टॉपिक अच्छे से क्लियर होगा, समझ में आएगा। तो हमारा frequency meter जो है वो फ्रीक्वेंसी को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है और नॉर्मली जो इंडिया की स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी होती है वो 50 हर्ट्ज होती है, सबको मालूम है। लेकिन फ्रीक्वेंसी के अंदर भी फ्लक्चुएशन आता है, उसी फ्रीक्वेंसी को हम लोग मेज़र करते हैं, जिसे डिवाइस के द्वारा मेज़र किया जाता है उसको frequency meter कहा जाता है। अब frequency meter दो टाइप का होता है, एक mechanical resonance frequency type meter होता है और एक electrical resonance type frequency meter होता है। तो हम लोग जो आज बात करेंगे वो electrical resonance type frequency meter की बात करेंगे। मैकेनिकल टाइप में क्या होता है, तो मैकेनिकल टाइप में हम लोग इलेक्ट्रिकल जब सप्लाई देंगे तो उसमें मैकेनिकल वाइब्रेशन होता है और जिस जितना फ्रीक्वेंसी होगा वो वाला नॉब आपका वाइब्रेट करेगा, पत्ती वाइब्रेट करता है और जिसकी वजह से हमको मालूम चलता है फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या है। तो mechanical resonance type frequency meter में यहाँ पर इलेक्ट्रिकल की बात करें, मैकेनिकल type frequency meter में मैकेनिकल वाइब्रेशन होता है और उस वाइब्रेशन की वजह से हमको फ्रीक्वेंसी मालूम होती है, तो वो मैकेनिकल टाइप हो गया। और यहाँ पर जो हम लोग बात करें electrical resonance type frequency meter, resonance आपने पढ़ा होगा, ये क्या होता है, ऐसा कंडीशन होता है जहाँ पर एक्सएल और एक्सी की वैल्यू सेम होती है, यानी इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस सेम होता है। ऐसे कंडीशन को हम लोग रेजोनेंस कंडीशन कहते हैं। तो कुछ उसी तरह का काम एक्सएल और एक्सी के आधार पर फ्रीक्वेंसी यहाँ पर हम लोग मेजर करेंगे, इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, रेजोनेंस type frequency meter कहेंगे। और इसी का दूसरा नाम ferrodynamic type frequency meter होता है। तो हम लोग पहले इसका बेसिक चीज़ जान गए और इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग के बारे में अब बात करेंगे। तो अब तक इतना पता चला इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस टाइप मतलब इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस कहने का मतलब इसके अंदर हम लोग एक्सएल और एक्सी को देखेंगे, फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग एक्सएल और एक्सी की वैल्यू चेंज होती है। नॉर्मल कंडीशन जब एक्सएल और एक्सी की वैल्यू जब सेम होगी तो इस तरह का कंडीशन रेजोनेंस कंडीशन कहलाएगा और ये हम लोगों को नॉर्मल फ्रीक्वेंसी पर मिलेगा। तो अब देखिए कंस्ट्रक्शन के अंदर, इस मीटर के अंदर जो कंस्ट्रक्शन है तो क्या-क्या चीज़ लगा हुआ है। तो यहाँ पर हमारा दो तरह की वाइंडिंग है, एक वाइंडिंग को हम लोग मैग्नेटाइजिंग कॉइल बोल रहे हैं, दूसरे वाइंडिंग को या दूसरे कॉइल को हम लोग मूविंग कॉइल बोल रहे हैं। तो दो तरह का कॉइल है। मैग्नेटाइजिंग कॉइल को आप फिक्स कॉइल भी बोल सकते हैं क्योंकि ये फिक्स है, स्टेशनरी है। और दूसरा जो कॉइल है ये मूविंग कॉइल है, यानी मूव करेगा और इसी के साथ आपका पॉइंटर लगा हुआ है जो कि पॉइंटर मूव करेगा यदि मूविंग कॉइल मूव करता है तो।
तो दो तरह का कॉइल है, मूविंग मैग्नेटाइजिंग कॉइल जहाँ पर रखा हुआ है वो कोर लैमिनेटेड कोर होता है ताकि लॉसेस वगैरह इसके अंदर मिनिमम रहे। तो मैग्नेटाइजिंग कॉइल लगा हुआ है, सप्लाई इसके अंदर आया हुआ है और ये जो कॉइल है वो मैग्नेटाइजिंग कॉइल या इसी को हम लोग स्टेशनरी या फिक्स कॉइल बोलेंगे। दूसरा कॉइल जो है वो मूविंग कॉइल है, जहाँ पर रखा हुआ है उसको पाइवोट बोला जाता है, पाइवोटेड है। और ये पाइवोटेड कॉइल मूविंग कॉइल के साथ पॉइंटर लगा हुआ है जो कि मूविंग कॉइल के साथ मूव करेगा। यहाँ पर स्केल रखा हुआ है और ये स्केल फ्रीक्वेंसी को बताएगा। इस स्केल पर जो कैलिब्रेशन है, तीन तरह की फ्रीक्वेंसी दिखाई गई। एक नॉर्मल फ्रीक्वेंसी यानी 50 हर्ट्ज होगा, 50 से ज़्यादा रहेगा तो हायर फ्रीक्वेंसी 51, 52, 53, 55, इस तरह से हायर फ्रीक्वेंसी रीडिंग रहेगा। और दूसरे तरफ लोअर फ्रीक्वेंसी यानी कि उनचास है, अड़तालीस है, सैंतालीस है, इस तरह से आपकी लोअर फ्रीक्वेंसी यहाँ पर मेंशन रहेगा। और ये सारा आपका इसका यूनिट हर्ट्स होता है फ्रीक्वेंसी का, तो हर्ट्स के अंदर यहाँ पर सारा कुछ दिखाया हुआ होगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ और लगाए हुए हैं, ये दोनों कॉइल को हम लोग अलग अलग, ये जो मूविंग कॉइल है इस मूविंग कॉइल को हम लोग कैसा बनाते हैं, कैपेसिटिव बनाते हैं। तो यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा दिया जिसकी वजह से ये पूरा जो कॉइल है यानी इसके अंदर जो करंट फ्लो होगा कैपेसिटिव करंट फ्लो होगा, ये जो कॉइल होगा वो कैपेसिटिव कॉइल होगा। और इसके अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है, मूविंग कॉइल के अंदर जो करंट हो रहा है, इसको हम लोग मूविंग करंट कहें, current in the moving coil I M से दर्शा रहे हैं। और यहाँ पर जो करंट फ्लो होगा सप्लाई करंट, उसको हम आई से दर्शाएंगे, यानी कि आपका सप्लाई करंट। और ये जो कॉइल होगा ये कैसा होगा, इंडक्टिव नेचर का हो, यानी इस तरह का हम बांधेंगे इसको कि यहाँ पर इंडक्टेंस की वैल्यू ज़्यादा हो, यानी ये इंडक्टिव कॉइल होगा और ये आपका कैपेसिटिव कॉइल होगा। तो ये बेसिक कंस्ट्रक्शन आपको समझ में आ गया होगा, बहुत साधारण है, बहुत सिंपल है। क्या क्या चीज़ लगा हुआ है, तो दो तरह की कॉइल लगा हुआ है, एक को हम लोग मैग्नेटाइजिंग कॉइल बोल रहे हैं, ये फिक्स कॉइल है, दूसरा कॉइल मूविंग कॉइल है। इस कॉइल के साथ आपका पॉइंटर अटैच है, ये कॉइल मूव करेगा तो पॉइंटर मूव करेगा। यहाँ पर स्केल है, जिस स्केल के अंदर फ्रीक्वेंसी मेंशन किया हुआ है, कैलिब्रेशन किया हुआ है, दिखाया हुआ है, एक लोअर फ्रीक्वेंसी दिखाया हुआ, हायर फ्रीक्वेंसी, और बीच में सेंटर पर आपका नॉर्मल फ्रीक्वेंसी यानी 50 हर्ट्ज होगा। ये वाला कॉइल को हम लोग कैपेसिटिव कॉइल बनाते हैं, इसीलिए इसके साथ कैपेसिटर ऐड कर दिया और इसके साथ कुछ भी ऐड नहीं किया है। और यहाँ पर कॉइल हम लोग इस तरह का यूज़ कर रहे हैं कि ये इंडक्टिव होगा। तो ये बेसिक कंस्ट्रक्शन हो गया आपका। वर्किंग किस तरह से है, बहुत आसान है, ध्यान से समझिएगा। तो <clears throat> वर्किंग समझने के लिए आपको तीन तरह के केस में बांटना होगा। तो हम इस केस को यानी कि आपका फ्रीक्वेंसी की वैल्यू तीन केस के अंदर हम डिवाइड करके वर्किंग को समझेंगे। एक आपका केस टू, केस वन, वन टू और थ्री, यानी फ्रीक्वेंसी तीन तरह की होगी। या तो आपका आप लो, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी होगा 50 हर्ट्ज होगा, ये पहला केस। दूसरा केस जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई होगी केस टू, और केस थ्री जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू लो होगी। तो ये तीन केस यहाँ पर बनेगा वर्किंग के अंदर, ऑपरेशन के अंदर, और तीनों फ्रीक्वेंसी यानी फ्रीक्वेंसी नॉर्मल रहेगा तब किस तरह से काम होगा, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जब हाई रहेगी तब किस तरह से काम होगा, और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू लो रहेगी तब किस तरह से काम होगा, और पॉइंटर किस तरह से डिफ्लेक्ट करेगा, ये सारा चीज़ को समझना यहाँ पर। तो अब यहाँ पर हम दो चीज़ आपको बताया कि ये वाला कॉइल कैपेसिटर लगा दिया तो ये कैसा बन गया, कैपेसिटिव कॉइल बन गया, और यहाँ पर इंडक्टिव कॉइल ये लगा हुआ है क्योंकि जो कॉइल का नेचर होता है वो इंडक्टिव होता है, तो ये इंडक्टिव कॉइल और ये कैपेसिटिव कॉइल है। तो यहाँ पर का जो रिएक्टेंस होगा, चूंकि कैपेसिटर लगा हुआ है तो यहाँ पर का जो रिएक्टेंस होगा ये कैसा होगा, एक्सी कहलाएगा, ठीक है, यानी reactance opposition of current due to react capacitive reactance XC. और यहाँ पर जो करंट का अपोजिशन होगा वो किस वजह से होगा, तो एक्सएल की वजह से, क्योंकि इंडक्टिव कॉइल है तो एक्सएल की वजह से होगा। तो यहाँ पर का जो अपोजिशन है वो एक्सएल है और यहाँ पर का जो अपोजिशन है वो एक्सी है। अब ध्यान से समझिएगा, याद कीजिएगा, रेजोनेंस कंडीशन क्या होता है, एक्सएल और एक्सी बराबर होता है। तो पहला केस जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो, जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो, 50 हर्ट्ज हो, ठीक है, 50 हर्ट्ज यानी नॉर्मल फ्रीक्वेंसी। तो क्या होगा, यहाँ से जैसे आप सप्लाई दीजिएगा यहाँ पर करंट फ्लो होगा, ये करंट के द्वारा आपका क्या होगा, फ्लक्स जनरेट होगा, ये फ्लक्स लिंक करेगा इसके अंदर और यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस करेगा और ईएमएफ इंड्यूस होगा, करंट फ्लो होगा और इस कॉइल के अंदर करंट होगा, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया। देखिए फिर से यहाँ पर सप्लाई हम दे रहे हैं, सप्लाई देंगे तो करंट फ्लो होगा और ये जो काम करेगा एसी पर, फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, एसी पर काम होगा, म्यूचुअल इंडक्शन होगा। यहाँ पर सप्लाई देंगे हम लोग, सप्लाई देंगे, करंट फ्लो होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा, फ्लक्स जनरेट होगा, ये फ्लक्स लिंक करेगा आपका किससे, मूविंग कॉइल से। मूविंग कॉइल से जब करंट फ्लक्स लिंक करेगा तो यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस होगा, करंट फ्लो होगा और ये करंट के क्रॉस कैपेसिटर लगा हुआ है तो ये कैसा आपका है, कैपेसिटिव कॉइल है और यहाँ पर जो अपोजिशन होगा उसको हम क्या कहेंगे, एक्सी कहेंगे, कैपेसिटिव रिएक्टेंस कहेंगे। यहाँ पर एक्सी अपोजिशन करेगा और यहाँ पर एक्सेल अपोजिशन करेगा, ठीक है, एक्सेल। तो अब देखिए केस वन के अंदर जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू 50 हर्ट्ज होगी तब क्या होगा, तो यहाँ पर हम लोग 50 हर्ट्ज जब फ्रीक्वेंसी होगी तो ये जो करंट है यानी यहाँ पर आपका जो करंट फ्लो हो रहा है और यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है, दोनों को हम लोग इस तरह से एडजस्ट, ये वाला एडजस्टेबल होता है यानी इस पूरे कॉइल को आप एडजस्ट कर सकते हैं, इस तरह से एडजस्ट कर दिया हम लोग कि यहाँ पर क्या हो कि ये करंट और ये करंट दोनों सेम हो, या हम बोल सकते हैं कि एक सेल यानी अपोजिशन दोनों नॉर्मल फ्रीक्वेंसी जब 50 हर्ट्ज रहेगा तो XC की वैल्यू और XL की वैल्यू क्या हो, दोनों सेम हो। ये हम लोग इस तरह से इसका कंस्ट्रक्शन करेंगे, इस तरह से संरचना करेंगे, बनाएंगे कि ये इस तरह का हम लोग रखेंगे इसको कि दोनों का पोजीशन यानी XL और XC की वैल्यू क्या हो जाए, सेम हो जाए। अब दोनों का सेम होगा तो दोनों क्या करेगा, यहाँ पर XL और XC दोनों अपोजिशन का काम करेगा और जिसकी वजह से यहाँ पर जो रिजल्टेंट करंट होगा वो जीरो फ्लो होगा, या बोल सकते हैं कि रिजल्टेंट जो टॉर्क होगा वो जीरो होगा और पॉइंटर किसी भी डायरेक्शन में मूव नहीं करेगा जब नॉर्मल फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होगा तब। यानी इस वाले पॉइंटर को, यानी ये पॉइंटर क्या शो करेगा, तो ये पॉइंटर शो करेगा आपका 50 हर्ट्ज सप्लाई, यानी नॉर्मल फ्रीक्वेंसी शो करेगा। क्यों नॉर्मल शो कर रहा है, क्योंकि हम लोग इस तरह से एडजस्ट इसको किए हुए हैं कि यहाँ पर XL की वैल्यू और XC की वैल्यू दोनों एक दूसरे के इक्वल है और दोनों इक्वल होने की वजह से आपका जो रिजल्टेंट टॉर्क होगा वो प्रोड्यूस होगा, वो जीरो होगा। ठीक है, ये फर्स्ट केस हो गया। अब ध्यान से सेकंड केस समझिएगा तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सेकंड केस मेन केस है। ये सेकंड केस में मानेंगे हम, क्या मानेंगे कि हम मान रहे हैं सेकंड केस के अंदर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाए, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू सेकंड केस के अंदर बढ़ जाए। तो केस क्या माना, ये जो सप्लाई आप आई यहाँ पर, ये सप्लाई के द्वारा जो करंट आ रहा है यहाँ पर हम माना कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई है। ठीक है, नॉर्मल 50 हर्ट्ज था लेकिन हम मान रहे हैं 55 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी की यहाँ पर सप्लाई आ रही है। तो जैसे केस टू के अंदर हम फ्रीक्वेंसी को माना है ज़्यादा, तो अब क्या होगा, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, यहाँ पर पहले की तरह करंट है, लिंक करेगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा, यहाँ पर करंट फ्लो होगा। तो अब ध्यान से देखिए, चूंकि ये कैसा कॉइल है, कैपेसिटिव कॉइल है, इसके क्रॉस क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है। यहाँ पर मूविंग कॉइल के अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है, आईएम हो रहा है, लीडिंग करंट है। यहाँ पर जो अपोजिशन होगा वो किस वजह से होगा, XC की वजह से होगा। तो हमको क्या मालूम है, हमको मालूम है XC बराबर क्या होता है, वन बटा ओमेगा सी होता है। तो यदि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाए, हाई हो जाए, ध्यान से समझिएगा, यदि फ्रीक्वेंसी हम क्या माना हाई, तो यदि फ्रीक्वेंसी हाई हो जाएगा तो XC की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। यानी ये दोनों इन्वर्सली होता है, फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो XC की वैल्यू घट जाएगी, और XC जब घट जाएगा तो करंट क्या हो जाएगा, इस वाले कॉइल के अंदर यानी मूविंग कॉइल के अंदर करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी। यानी XC जब फ्रीक्वेंसी हाई है, फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो XC की वैल्यू आपका क्या होगा, लो होगा, फिर XC की वैल्यू लो होगा और करंट इस वाले कॉइल में IM current क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, तो IM current इसमें बढ़ गया और यहाँ पर करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो यहाँ पर करंट बढ़ जाएगा तो ये फोर्स यानी एक आपका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोड्यूस, ये वाला के अंदर अब ज़्यादा मैग्नेट हो रहा है, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोड्यूस होगा और फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो ये किधर मूव कर जाएगा, हायर की तरफ, यानी पॉइंटर अभी किधर शो करेगा, हायर की तरफ शो करेगा। ठीक है, ये केस टू आप बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर से हम बोल रहे हैं फ्रीक्वेंसी यहाँ पर बढ़ जा रहा है, फ्रीक्वेंसी बढ़ जा रहा है तो एक्सी घट जा रहा है, एक्सी घट जा रहा है तो करंट की वैल्यू बढ़ जा रही है, करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी तो डिफ्लेक्शन होगा और डिफ्लेक्शन क्या शो करेगा, हायर शो करेगा कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हायर है। सेम इसी में केस टू में आप यहाँ से यानी एक्सी की जगह पर इस वाले कॉइल से भी समझ सकते हैं। क्या समझिएगा कि जैसे फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई हो गया तो एक्सएल की वैल्यू क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, और एक्सएल हाई हो गया इस वाले कॉइल में मतलब क्या हो गया, अपोजिशन हाई हो गया, अपोजिशन हाई हो जाएगा तो यहाँ पर जो I current है वो I current क्या हो जाएगा, अब घट जाएगा। तो यानी फ्रीक्वेंसी हाई होने पर करंट इस वाले कॉइल का करंट बढ़ जाएगा और इस वाले करंट कॉइल का करंट घट जाएगा, यानी डिफ्लेक्शन किधर होगा, इस डायरेक्शन में होगा और हायर की तरफ आपका डिफ्लेक्ट करेगा। या हम बोलेंगे कि यहाँ पर एक प्रकार का अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा जब इस वाले कॉइल के अंदर, मूविंग कॉइल के अंदर करंट की वैल्यू ज़्यादा होगी तब, और करंट की वैल्यू ज़्यादा कब होगी, जब फ्रीक्वेंसी हाई रहेगा तब, जिसकी वजह से अट्रैक्शन फोर्स लगेगा और पॉइंटर हायर की तरफ मूव करेगा। ये केस टू हो गया। केस थ्री अब ध्यान से समझिए, जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाए, लो रहे, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जब लो रहेगी, फ्रीक्वेंसी जब घट गया तब क्या होगा, तो हम फिर से अब देखिए इस वाले केस में फ्रीक्वेंसी जब आपका क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा, तो आपका एक्सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी, और एक्सी जब हाई हो जाएगा यानी अपोजिशन ऑफ करंट हाई हो जाएगा तो करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। कौन सा करंट, तो आपका मूविंग कॉइल का करंट की वैल्यू घट जाएगी। तो जब ये वाला करंट घट जाएगा तो ऑब्वियस है कि इसके अंदर बढ़ जाएगा, तो ये एक रिपल्सिव फोर्स लगाएगा जिसकी वजह से पॉइंटर किधर मूव करेगा, लोअर की तरफ मूव करेगा। केस थ्री अब फिर से हम बोल रहे हैं, क्या हुआ इस केस के अंदर, केस थ्री के अंदर क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू घट जा रही है, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू घट जाएगी तो एक्सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एक्सी बढ़ गया यानी opposition of current in the moving coil बढ़ गया, अपोजिशन बढ़ जाएगा तो करंट घट जाएगा, और करंट घट जाएगा तो यहाँ पर आपका एक रिपल्सिव फोर्स लगेगा जिसकी वजह से पॉइंटर लोअर की तरफ मूव करेगा। इस वाले कॉइल की जगह इस वाले कॉइल से भी आप समझ सकते हैं, यदि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू एक्सएल बराबर आपका क्या two pi F L, frequency घट गया, फ्रीक्वेंसी घट गया तो क्या हो गया आपका एक्सएल की वैल्यू घट गई, एक्सएल घट गया तो क्या होगा आपका अपोजिशन घट गया, और अपोजिशन घट जाएगा तो करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी। तो इस वाले जब कॉइल के अंदर करंट बढ़ता है तो ये रिपल्सिव फोर्स लगाता है, और रिपल्सिव फोर्स लगाने की वजह से पॉइंटर ये पूरा मूविंग जो कॉइल है जहां पर बंधा हुआ है ये पूरा मूव करेगा, और मूव करेगा तो क्या शो करेगा, लोअर रीडिंग शो करेगा, यानी फ्रीक्वेंसी आपका उनचास है अड़तालीस है, सैंतालीस है, जितनी फ्रीक्वेंसी रहेगी उतना आपका शो करेगा। I hope आपको तीनों केस समझ में आ गया होगा। पहला केस जब फ्रीक्वेंसी आपका 50 हर्ट्ज था तो एक्सएल और एक्सी दोनों इक्वल होगा, दोनों इक्वल एंड अपोजिट होने की वजह से एक दूसरे का क्या है, रिपल्सिव फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर देगा और कोई भी रिजल्टेंट टॉर्क नहीं होगा और पॉइंटर आपका स्ट्रेट सीधा रहेगा, 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी को शो करेगा। दूसरा केस जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू हाई होगी, फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो ये कैपेसिटिव कॉइल होने की वजह से फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो एक्सी की वैल्यू आपकी कम होगी, करंट ज़्यादा होगा, करंट ज़्यादा होगा तो ये डिफ्लेक्शन शो करेगा और डिफ्लेक्शन शो होगा तो हायर की तरफ मूव करेगा। केस टू हो गया। केस थ्री के अंदर फ्रीक्वेंसी जब लोअर रहेगा, फ्रीक्वेंसी लोअर है तो इस वाले केस के अंदर एक्सी की वैल्यू हाई हो जाएगी, करंट घट जाएगा, करंट घट जाएगा तो रिपल्सिव फोर्स आपका लगेगा जिसकी वजह से पॉइंटर लोअर की तरफ मूव करेगा। तो I hope आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आ गया। अब इसमें ऑब्जेक्टिव क्या-क्या बनेगा वो भी सुन लीजिए। तो पहला ऑब्जेक्टिव यही नाम से बनता है कि ये किस टाइप का जो आपका ferrodynamic Type instrument है, frequency meter है, ये कौन सा है, मैकेनिकल टाइप रेजोनेंस है या इलेक्ट्रिकल टाइप रेजोनेंस इंस्ट्रूमेंट है। तो आपको मालूम चल गया पूरा रेजोनेंस पर ही काम हो रहा है, एक्सएल एक्सी पर काम हो रहा है, तो ये इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस टाइप इंस्ट्रूमेंट है। दूसरा जो ऑब्जेक्टिव इससे बनता है वो बनता है कि इसके अंदर पूछा जाता है कि कंट्रोलिंग टॉर्क के लिए हम लोग इसके अंदर प्रोवाइड करते हैं या नहीं करते हैं। तो आंसर है कि कंट्रोलिंग टॉर्क इसके अंदर अलग से यानी स्प्रिंग या अदर कोई भी मेथड ग्रेविटी लगाकर हम लोग नहीं देते हैं। यही आपका एक्सएल एक्सी दोनों आपको एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है और खुद ये क्या कर लेता है, इसमें बाहर से एक्सटर्नली हम लोग को कोई भी कंट्रोलिंग टॉर्क देने की ज़रूरत नहीं होती, यानी एक्सटर्नल इसके अंदर कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइडेड नहीं होता है। तो ये दो ऑब्जेक्टिव आपका बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि बार-बार पूछा जाता है। तो I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा electrical resonance type frequency meter, जिसको हम लोग ferrodynamic Type instrument या frequency meter कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट इसका एक और वर्जन होता है, टाइप होता है, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.